Google Forms गूगल का ही एक फ्री ऑनलाइन टूल है जिसके थ्रू यूज़र्स फॉर्म्स क्रिएट कर सकते हैं, सर्वे और क्विज क्रिएट कर सकते हैं और दूसरे लोगों को शेयर कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, क्लास शुरू होने से पहले टीचर्स अपने स्टूडेंट्स का असेसमेंट करने के लिए Google Forms का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा फीडबैक देने और लेने के लिए भी Google Forms का यूज़ हो सकता है। अगर आपको ऑनलाइन कोई क्विज़ क्रिएट करनी है तो आप आसानी से गूगल में अपनी लॉगिन आईडी में ही Google Forms बना सकते हैं और अलग अलग सोशल साइट्स पर शेयर करके लोगों का ओपिनियन ले सकते हैं। तो दोस्तों, Google Forms का यूज़ कैसे करते हैं, Google Forms क्रिएट कैसे करते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, Google Forms क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। आप चाहें तो कोई दूसरा ब्राउज़र भी ओपन कर सकते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको Google Forms की साइट ओपन करनी है। गूगल डॉट कॉम के बाद आपको स्लैश लगाकर फॉर्म्स लिखना है और फिर इस लिंक को ओपन कर देना है। इसके बाद Google Forms की साइट ओपन हो जाएगी। यहाँ से आप कोई भी फॉर्म, कोई भी क्विज या फिर सर्वे क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले इस तरह से एक अनटाइटल्ड फॉर्म ओपन होगा जिसे आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी नाम दे सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर आपको टॉप साइड में अनटाइटल्ड फॉर्म ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर इसे रिमूव करके अपने अकॉर्डिंग फॉर्म का टाइटल एंटर कर देना है। फॉर एग्जांपल, मैं यहाँ पर RMS live learning title दे रहा हूँ। आप जिस रिगार्डिंग फॉर्म क्रिएट करना चाहते हैं वो टाइटल यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपके फॉर्म का टाइटल आ जाएगा। इसे सेलेक्ट करके आप फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। अगर आपको टाइटल को बोल्ड करना है तो इस तरह से यहाँ पर आपको टाइटल के नीचे बोल्ड ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद आपका टाइटल बोल्ड हो जाएगा। इसी तरह से इटैलिक ऑप्शन पर क्लिक करके आप टाइटल को इटैलिक फॉन्ट में कर सकते हैं। अंडरलाइन ऑप्शन पर क्लिक करके टाइटल के नीचे अंडरलाइन लगा सकते हैं और लिंक ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपने टाइटल में कोई लिंक भी ऐड कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर आपको लिंक टू की फील्ड में वो यूआरएल एंटर करना है जिसे आप अपने टाइटल से लिंक करना चाहते हैं। यूआरएल एंटर करने के बाद टॉप राइट कॉर्नर में ओके ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। इस तरह से गाइस आप टाइटल को बोल्ड, इटैलिक और अंडरलाइन कर सकते हैं और उसमें कोई लिंक भी ऐड कर सकते हैं। इसी तरह से आप अपने फॉर्म में किसी भी क्वेश्चन, किसी भी कंटेंट को सेलेक्ट करके इन सभी चीज़ों को ऐड कर सकते हैं। अगर आपको सभी फॉर्मेटिंग को क्लियर करना है तो इसके लिए यहाँ पर आपको अपने टाइटल को सेलेक्ट करना है और फिर क्लियर फॉर्मेटिंग ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसी तरह से आप किसी भी कंटेंट की फॉर्मेटिंग को क्लियर कर सकते हैं। अब अगर दोस्तों आप अपने इस फॉर्म का कोई डिस्क्रिप्शन भी एंटर करना चाहते हैं तो यहाँ पर फॉर्म डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन भी आपको मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करके आप अपने इस फॉर्म के बारे में लिख सकते हैं। आपका फॉर्म किस बारे में है उसकी ब्रीफ डिटेल आप यहाँ पर लिख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन को भी आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ कर सकते हैं, उसमें भी फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। अब दोस्तों इस फॉर्म में पहला क्वेश्चन क्रिएट करने के लिए यहाँ पर आपको अनटाइटल क्वेश्चन ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर जो भी क्वेश्चन आप इस फॉर्म में पूछना चाहते हैं उसे यहाँ पर एंटर करना है। फॉर एग्जांपल, मैं यहाँ पर एक क्वेश्चन ऐड कर रहा हूँ, what is Google. इसी तरह से आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी क्वेश्चन यहाँ पर टाइप कर लीजिए।
क्वेश्चन टाइप करने के बाद इसके आंसर में आपको कुछ ऑप्शंस ऐड करने हैं। इसके लिए यहाँ पर आपको ऑप्शन वन ऑप्शन पर क्लिक करना है और अपना पहला ऑप्शन एंटर करना है। आप यहाँ पर सही या गलत कोई भी एक आंसर ऐड कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन ऐड करने के लिए यहाँ पर आपको ऐड अदर ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद ऑप्शन टू की फील्ड यहाँ पर ऐड हो जाएगी। इस पर क्लिक करके आपको अपना दूसरा ऑप्शन एंटर करना है। इसी तरह से आप ऐड ऑप्शन पर क्लिक करके दो या दो से अधिक ऑप्शंस यहाँ पर ऐड कर सकते हैं अपने क्वेश्चन के आंसर्स, जिसमें एक सही होगा और बाकी गलत, उन ऑप्शंस को आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन ऐड करने के लिए यहाँ पर आपको इस प्लस के सर्कल पर क्लिक करना है, जिसके बाद दूसरा क्वेश्चन ऐड करने का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको अपना दूसरा क्वेश्चन एंटर करना है। दूसरे क्वेश्चन में आप जो कुछ भी पूछना चाहते हैं उसे क्वेश्चन की फील्ड में टाइप करना है। अब इस क्वेश्चन के आंसर में आप मल्टीपल ऑप्शंस ऐड कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आप चाहते हैं कि इस क्वेश्चन का शॉर्ट आंसर ही दिया जा सके तो यहाँ पर आपको मल्टीपल चॉइस के इस ड्रॉप डाउन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आंसर्स के अलग अलग फॉर्मेट्स आपके सामने आ जाएंगे। तो गाइस यहाँ पर आपको शॉर्ट आंसर ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद यूजर्स आपके इस क्वेश्चन का यहाँ पर सिर्फ एक ही शॉर्ट आंसर दे सकते हैं, मल्टीपल ऑप्शंस यहाँ पर नहीं मिलेंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपके इस क्वेश्चन के आंसर में एक लॉन्ग आंसर दिया जाए तो यहाँ पर आपको पैराग्राफ ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, जिसके बाद यहाँ पर एक बड़े पैराग्राफ में इस क्वेश्चन का आंसर दिया जा सकेगा। इस तरह से आप इनमें से किसी भी एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं और अपने क्वेश्चन के आंसर में सेट कर सकते हैं। अगर आप टिक मार्क वाले ऑप्शनल आंसर्स ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर चेक बॉक्सेस ऑप्शन को सिलेक्ट करें और फिर वन बाय वन करके अपने इस क्वेश्चन के आंसर में सभी ऑप्शंस को ऐड कर दीजिए। इस तरह से गाइज आप Google Forms में मल्टीपल क्वेश्चंस और उनके आंसर्स ऐड कर सकते हैं। आपके गूगल फॉर्म में जितने भी क्वेश्चंस दिए गए होंगे उनमें से जितने भी क्वेश्चंस को आप चाहते हैं कि उनका आंसर ज़रूर दिया जाए तो यहाँ पर उन क्वेश्चंस में रिक्वायर्ड ऑप्शन को इनेबल कर दीजिए। इसके अलावा अगर आप किसी क्वेश्चन को डिलीट करना चाहते हैं तो इसके लिए यहाँ पर आपको उस क्वेश्चन में ये थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है, जिसके बाद रिमूव ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस क्वेश्चन को डिलीट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप इस ऑप्शन पर क्लिक करके किसी दूसरे फॉर्म से कोई क्वेश्चन यहाँ पर इंपोर्ट कर सकते हैं। इस ऑप्शन पर क्लिक करके अपने इस गूगल फॉर्म में कोई टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं। इस ऑप्शन पर क्लिक करके अपनी मोबाइल गैलरी से कोई फ़ोटो या इमेज यहाँ पर ऐड कर सकते हैं और इस ऑप्शन पर क्लिक करके आप यूट्यूब की कोई वीडियो यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। यूट्यूब वीडियो का लिंक यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा इस ऑप्शन पर क्लिक करके आप गूगल फॉर्म में एक अलग से सेक्शन ऐड कर सकते हैं, उसमें अलग कैटेगरी के क्वेश्चंस को ऐड कर सकते हैं। अब अगर दोस्तों आप चेक करना चाहते हैं कि आपका ये गूगल फॉर्म लोगों को कैसे दिखेगा तो यहाँ पर आपको टॉप साइड में ये थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है और फिर प्रीव्यू के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है।
इसके बाद आपके इस फॉर्म का प्रीव्यू आपके सामने आ जाएगा। इसी तरह से इस फॉर्म को अटेंड करने वाले लोगों को आपका फॉर्म दिखाई देगा और इसमें किसी भी क्वेश्चन का आंसर वो दे सकते हैं, किसी भी ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं और सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करके आपकी इस क्विज को वो सबमिट कर सकते हैं। अब जैसे कि आप देख सकते हैं इस फॉर्म की जो थीम है वो पर्पल कलर की। अगर आप इसे चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर टॉप साइड में आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना होगा, जिसके बाद थीम कलर और टेक्स्ट फॉन्ट चेंज करने का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर इनमें से किसी भी कलर को सिलेक्ट करके आप इस फॉर्म की थीम को चेंज कर सकते हैं। मैंने रेड कलर सेलेक्ट किया है, इसलिए यहाँ पर गूगल फॉर्म की जो थीम है वो रेड हो गई है। इसी तरह से आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी थीम कलर चूज़ कर सकते हैं। गूगल फॉर्म क्रिएट करने के बाद अब आपको इसे शेयर करना है, तो इसके लिए यहाँ पर आपको सेंड आइकन पर क्लिक करना है, जिसके बाद इस फॉर्म को शेयर करने के अलग अलग ऑप्शंस आपके सामने आ जाएंगे। यहाँ पर कोई ईमेल आईडी एंटर करके उस ईमेल पर आप इस फॉर्म को शेयर कर सकते हैं, या फिर लिंक के इस ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस गूगल फॉर्म का लिंक देख सकते हैं। शॉर्टन लिंक ऑप्शन को सिलेक्ट करके इस लिंक को शॉर्ट कर सकते हैं और कॉपी ऑप्शन पर क्लिक करके इस लिंक को कॉपी कर सकते हैं। किसी बड़े व्हाट्सएप ग्रुप में इस लिंक को शेयर कर सकते हैं या फिर किसी भी अदर सोशल साइट्स पर शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा इस ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस फॉर्म का एम्बेड कोड देख सकते हैं। एम्बेड कोड को कॉपी करके अपनी किसी वेबसाइट में लगा सकते हैं, फेसबुक पेज में लगा सकते हैं। इसके अलावा इन दोनों ही ऑप्शंस के थ्रू आप फेसबुक और ट्विटर पर डायरेक्टली इस गूगल फॉर्म को शेयर कर सकते हैं। अब अगर मान लीजिए आप व्हाट्सएप पर किसी बड़े ग्रुप में अपने गूगल फॉर्म के शॉर्ट लिंक को शेयर कर देते हैं, तो इसके बाद इस ग्रुप का कोई भी मेंबर इस लिंक पर क्लिक करके आपके गूगल फॉर्म में आ सकता है और यहाँ पर दिए गए सभी क्वेश्चंस का आंसर दे सकता है। सभी क्वेश्चंस का सही या गलत आंसर सेलेक्ट करके इस फॉर्म को सबमिट कर सकता है, जिसे आप बाद में रिव्यू कर सकते हैं। तो इस तरह से गाइज आप गूगल फॉर्म इजीली क्रिएट कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में किसी और जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।